नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation. मैं हूं आपके साथ मिली चौबे। virat kohli की टेस्ट मैच से कप्तानी छोड़ने के बाद से उनके फैंस काफी दुखी नजर आ रहे हैं और अब ये कयास लगाया जा रहा है कि नया कप्तान कौन बनने वाला है, कौन संभालने वाला है टेस्ट सीरीज की कप्तानी की डोर को। अब बता दें कि बीसीसीआई की तरफ से अभी तक ऐसी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन अब यही लग रहा है कि रोहित शर्मा टेस्ट सीरीज की कप्तानी को संभालने जा रही है, लेकिन एक शर्त के साथ रोहित शर्मा को इसकी कप्तानी की डोर सौंपी जाएगी। तो क्या होने वाली है बीसीसीआई की तरफ से वो शर्त और कब से कब इसकी आधिकारिक घोषणा की जाएगी, बताते हैं इस पूरे रिपोर्ट में। virat kohli ने जैसे ही टेस्ट कप्तानी छोड़ने की बात कही है, उनके फैंस काफी दुखी नजर आए और अब ये भी सोचा जा रहा है कि आखिर अब टेस्ट कप्तानी कौन संभालने वाला है। खबर की माने तो बीसीसीआई ने नया टेस्ट कप्तान तय कर लिया है और south Africa one day series के बाद वो इसका आधिकारिक ऐलान भी कर सकते हैं। इनसाइड रिपोर्ट्स की माने तो बेशक रोहित शर्मा ही नए कप्तान बनने वाले हैं। साउथ अफ्रीका टेस्ट सीरीज के लिए रोहित शर्मा को उप कप्तान बनाया गया था और अब विराट के इस्तीफे के बाद से ये बात सामने आ रही है कि अब रोहित शर्मा ही टेस्ट सीरीज के नए कप्तान बनने वाले हैं। हालांकि बीसीसीआई रोहित शर्मा को टेस्ट कप्तान बनाने से पहले उनसे एक अहम मुद्दे पर बातचीत करेगी। रिपोर्ट्स की माने तो सिलेक्टर्स रोहित शर्मा से वर्कलोड और फिटनेस संबंधी मुद्दों पर बातचीत करेगी। बीसीसीआई अधिकारी के मुताबिक वर्कलोड काफी ज्यादा है, रोहित शर्मा को खुद को फिट भी रखना होगा। उन्हें लगता है कि सिलेक्टर्स उनसे बातचीत करेंगे और उन्हें फिटनेस पर काम करने के लिए कहा जाएगा। बता दें कि रोहित शर्मा हैमस्ट्रिंग की चोट से जूझ रहे हैं। वो पिछले एक साल में दो बार इसके शिकार हो चुके हैं। साउथ अफ्रीका दौरे से ठीक पहले रोहित शर्मा को चोट लगी थी और वह टेस्ट और वनडे सीरीज से बाहर हो गए थे, इसलिए रोहित शर्मा को तीनों फॉर्मेट की कप्तानी सौंपना एक बड़ा जोखिम उठाने जैसा काम हो सकता है। रोहित शर्मा का डिप्टी कौन होगा, इस मुद्दे पर भी बीसीसीआई अधिकारी ने बड़ी बात कही है। बीसीसीआई अधिकारी ने कहा है कि उपकप्तान ही टीम इंडिया का अगला लीडर होगा। केएल राहुल, ऋषभ पंत, जसप्रीत बुमराह सभी भविष्य के लीडर हो सकते हैं। सिलेक्टर्स को काफी सोच विचार करना होगा कि टीम का नया उप कप्तान कौन होने वाला है। आपको बता दें कि virat kohli ने अब टेस्ट मैच की भी कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। इसको सुनने के बाद से उनके फैंस काफी ज्यादा दुखी नजर आए हैं, लेकिन बॉलीवुड में उनको सपोर्ट मिला है। बॉलीवुड की तरफ से उन्हें काफी ज्यादा सपोर्ट मिला है और साथ ही साथ उनकी पत्नी ने, अनुष्का शर्मा ने भी इस पर उनका सपोर्ट दिया है, इमोशनल होते हुए नजर आई है। लेकिन अब बड़ा सवाल तो ये उठता है कि जिस तरीके से virat kohli ने अपनी टेस्ट कप्तानी भी छोड़ दी है, टेस्ट मैच की कप्तानी भी छोड़ दी है, तो अब नया टेस्ट मैच का कैप्टन कौन बनेगा, इस पर सवाल उठता है। तो बीसीसीआई की तरफ से अभी आधिकारिक घोषणा तो नहीं हुई है, लेकिन अब ये बात सामने आ चुकी है कि शायद अब रोहित शर्मा ही इसकी कमान संभालने वाले हैं, यानी कि टेस्ट मैच के भी कैप्टन रोहित शर्मा ही होने वाले हैं। लेकिन रोहित शर्मा को इसका कमान सौंपने से पहले बीसीसीआई उनसे बातचीत करेगी, उसके बाद ही रोहित शर्मा को इतना बड़ी कट इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपेगी। तो इसकी आधिकारिक घोषणा टेस्ट मैच अभी जो मैच चल रही है साउथ अफ्रीका में, उसके बाद ही इसकी आधिकारिक घोषणा बीसीसीआई की तरफ से की जाएगी कि टेस्ट मैच का कप्तान आखिर कौन होगा। तो ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ News4Nation. नमस्कार।